Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं आटा गूंदने की विधि, तरीका, यानी कि कैसे आपको आटा को गूंना जाना है। जी हाँ दोस्तों, आपने शुरू से अगर वीडियो देखा होगा तो आपको पता होगा, दिल्ली, कपूरथला, चाहे आसनसोल, चाहे हावड़ा, वहाँ पर पहला स्टेप जब आप जाते हैं ट्रेड टेस्ट में तो वहाँ पे आपको सबसे पहले आटा गूंदने को दिया जा रहा है। तो आपको जो बेसिक है, यानी कि सबसे पहला स्टेप जिसे कहते हैं हमारा, वो है आटा गूंदने का। तो आज हम इस वीडियो में पूरा पूरा स्टेप आपको यही बताने वाले हैं कैसे आपको आटा गूंदना है ताकि आप जो है सेकेंड राउंड में पहुंच सकें। जी हाँ दोस्तों, आटा गूंदने के बाद ही आपको जो है आगे का प्रोसेस होता है, यानी अगर आप आटा गूंदने में ही फेल हो जा रहे हैं, यहाँ से आपको बाहर कर दिया जाता है, तो आप समझ सकते हैं कि आपको कितनी तकलीफ होती होगी सिर्फ और सिर्फ एक आटा गूंदने से। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को कि कैसे आटा को गूंदेंगे, हम सब कुछ जानेंगे इस वीडियो के अंदर। सबसे पहले दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर अभी तक आपने स्मार्ट नौकरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि स्मार्ट नौकरी चैनल पर आपको लेटेस्ट अपडेट हमेशा सबसे आगे मिलती है और RPF ancillary constable का जितना भी एक्सपीरियंस वीडियो है हम सब कुछ यहाँ पर अपलोड करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो देखिए दोस्तों, आपको आटा कैसे गूंदना है हम इस वीडियो में आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप बताते हैं। तो पहला स्टेप ये है कि क्या करना है। आटा गूंदने की विधि बहुत आसान है। गूंदे हुए आटे को आप रोटी, पूड़ी, पराठा इत्यादि सब बना सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको दोनों हिंदी इंग्लिश दोनों में हम बताएंगे। तो देखिए आटा गूंदने के लिए सामान क्या होता है। जी हाँ दोस्तों, तो वो होता है आपके लिए 250 ग्राम गेहूं का आटा और 170 मिलीलीटर पानी। बट यहाँ पे आपको जो है ट्रेड में क्या दिया जा रहा है, 100 ग्राम गेहूं का आटा दिया जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, अब हम बताएंगे आपको कैसे आपको स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है, ताकि यही स्टेप आपको फॉलो करके वहाँ पर आटा गूंदना है ताकि आपका सिलेक्शन पक्का हो जाए। आटा गूंदने की विधि यानी how to prepare aata gundna। परांत लीजिए, उसमें आटा रखिए और फैलाइए। जी हाँ दोस्तों, पहला स्टेप ये है, जो आपको वहाँ पे कटोरी मिलती है, बर्तन मिलता है, उसमें आप आटे को इसी प्रकार जैसे दिखा रहा है स्क्रीन पे, इसी प्रकार आपको जो आटे को फैला लेना है। जितनी भी बड़ी साइज़ आपकी हो, क्योंकि 100 ग्राम आटा आपको समझ सकते हैं काफ़ी कम होता है, तो उसके लिए जितनी छोटे कटोरी आपको होगी, लेकिन आपको पूरा आटा इसी प्रकार फैलाना है। पहला स्टेप आपका ये होगा, तो इसे हम यहाँ पे लिख देते हैं फर्स्ट। अब थोड़ा सा पानी डालिए और हाथों में मिलाइए। जी हाँ दोस्तों, आपका सेकंड स्टेप क्या होगा, वो होगा आपको यहाँ पे कि जो आपने आटा फैलाया था उसमें आप थोड़ा सा पानी मिलाइए। देखिए कैसे पानी मिलाया गया, और उसको अपने हाथों से, जी हाँ दोस्तों, आपके हाथों से उसको फैलाना है। आप ये मत सोचिए चम्मच से या कढ़ाई से कुछ समथिंग कोई इस्तेमाल कीजिए, कोई भी प्रोडक्ट या फिर कोई भी इंस्ट्रूमेंट, ऐसा कुछ नहीं, आपको अपने ही हाथों से जो है उस आटे को जो है हिलाना है, यानी चलाना है सब। अब आटा गीला, जी हाँ, आप देख सकते हैं स्क्रीन में यहाँ पे। अब आटा जब आप इसको मिलाएंगे अपने हाथों से तो उसमें पानी का मिक्सचर है, तब आटा क्या हो, चिपकने लगेगा। जी हाँ, उसका छोटे छोटे देखिए कैसे इसमें इसमें आप देख सकते हैं छोटे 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 आटे जो है चिपकने लगे हैं, आपस में चिपक रहे हैं, कुछ आपके अंगूठे में हाथों में चिपकने लगेंगे। तो उसके बाद क्या करना है अब हम जानेंगे। थोड़ा पानी और डालिए। जी हाँ, आपका जो है थोड़ा पानी और डालना होगा क्योंकि आपके हाथों में आटा चिपकने लगा है, तो थोड़ा पानी और डालना है उसको। और वापस से इसी प्रकार जैसे फर्स्ट हम स्टेप में किए थे, पहले आटे को ले लिए, उसके बाद सेकंड स्टेप में हमने देखा आटे को फैला दिया गया, थर्ड स्टेप में हमने देखा उसमें पानी मिला के हाथों से चलाया गया। तो फोर्थ स्टेप में हम क्या देख रहे हैं, थोड़ा पानी ऐड कर रहे हैं, यानी प्लस कर रहे हैं क्या, पानी। जी हाँ, और ये हमारा कौन सा स्टेप चल रहा है, फोर्थ। यानी फोर्थ स्टेप में आपको क्या करना है कि आपको जो है इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करना है और अपने हाथों से उसे फिर से मिलाना है। तो हम इसे नंबर दे देंगे फोर्थ। फोर्थ स्टेप में आपको ये करना है। अब नंबर पाँच में देख लीजिए, उसको जब फिर से मिलाएंगे चारों तरफ से उसको अपने हाथों से, तो देखिए पूरा आपके हाथों में चिपकने लगेगा। देखिए पूरी उंगलियां जो है और ये आटे जो है आपस में फुल्ली तरह से चिपकेंगे, ऐसे गोल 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 आपको दिखाई देंगे। तो ये क्या होता है, जब ये ये स्टेप आप पहुंच जाएंगे तो ये हमारा पांचवा स्टेप है, ये हमारा जब पानी ऐड करने के बाद का स्टेप। तो देखिए अब जो है छठे स्टेप में क्या हो जाता है, हम आपको इसलिए पूरा स्टेप बाय बता रहे हैं दोस्तों। छठे स्टेप में देखिए अब आटा जो है आपस में जो है बड़ी मात्रा में चिपकने लगे। पहले हम देखिए छोटे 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 गोल गोल थे, अब जो है बड़ी मात्रा में जी यानी बड़े बड़े गोल चिपक रहे हैं, यानी कि अब हमारा आटा जो है तैयार हो रहा है धीरे धीरे। क्योंकि पहले आटे को क्या होता है, पानी के साथ उसको अच्छी तरह से मिलाना पड़ता है। जी हाँ दोस्तों, जब आटा पानी जब अच्छी तरह से मिल लेते हैं, जब उनका मिक्सचर हो जाता है, तब जाके वो फूलने लगते हैं और तब जाके वो अच्छी तरह से चिपक जाते हैं। तो ये हो जाता है हमारा छठा स्टेप। सातवां स्टेप देखिए, अब जो है बड़ी मात्रा में। जी हाँ दोस्तों, अभी जितने भी छोटे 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 टुकड़े थे आटे जो चिपक रहे थे, अब वो जो है एक में हो गए हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं स्क्रीन पर। यहाँ से एक बात, यानी कि हमके अगले वाले स्टेप में क्या करना है, इसे इसी प्रकार जो है आपको हाथों से चलाना मिलाना पड़ेगा दोस्तों, तभी जाके जो है आटा अच्छी तरह से जो आपका गूंदना स्टार्ट होगा। ये हम देख सकते हैं अभी जो है बड़ी मात्रा में जो है गोल गोल आटे सब एक तरह से चिपक चुके हैं। अब आगे वाले स्टेप पे देखिए किस प्रकार यहाँ पे लेडीज़ ने देखिए अपने हाथों को खूब अच्छी तरह से मुट्ठी में, जी हाँ दोस्तों, आपको भी इसी प्रकार अपनी मुट्ठी में पूरे आटे को समेट कर इसी प्रकार रगड़ना है थाली पर। देखिए कैसे यहाँ से इन्होंने प्रेशर किया और इस प्रकार यहाँ पे कॉर्नर में पूरा आटा प्रेस किया। फिर देखिए इनकी मुट्ठी देख सकते हैं आप खुद ही यहाँ पे स्क्रीन पर किस प्रकार इन्होंने खूब अच्छी तरीके से जो है इसको आटे को पकड़ के रखा है, जकड़ के, और उसके बाद उसे रगड़ रही है थाली में।
अब देखिए यहाँ पे पूरा आटा जो है कलेक्ट हो रहा है, यहाँ पे थाली साफ़ होने लगी है। जी हाँ दोस्तों, जब आपकी थाली साफ़ होने लगती है तो समझ लीजिए आपका आटा अच्छी तरह से गूंदना जो है प्रोसेस में है। यानी कि अगर आपकी जो आपका थाली है, यानी जो आपका बर्तन है ये, अगर वो पूरी तरह से अभी साफ़ नहीं होगा तो समझ लीजिए अभी आटा आपका पूरी तरह से अच्छे से चिपका नहीं है, यानी कि पूरी तरह से अच्छा तैयार नहीं है। लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पे किस प्रकार जो है अभी थाली यहाँ पे साफ़ होने लगी है। ये पूरा एरिया आप अगर इसके पहले मैं दिखाऊँ आपको, तो देखिए पहले ये एरिया जो है पूरा आटे से लगा हुआ है, लेकिन इस वाले इमेज में आप देख सकते हैं अब जो है यहाँ पे पूरा जो है आटा साफ़ हो चुका है, यानी कि हमारा आटा जो है अच्छी तरह से गूंदा जा रहा है। अब ये वाले स्टेप में देख सकते हैं आप यहाँ पे इनका हाथ भी थोड़ा पहले की तरह से बेहतर है, यानी कि साफ़ हो रहा है। अभी थोड़ा और इसमें प्रोसेस है, थोड़ी और मेहनत करनी है बाकी, लेकिन आप ये सारे स्टेप्स आप फॉलो करेंगे तो देखिए किस प्रकार यहाँ पे पूरा लगभग जो है सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट जो है आपका आटा अच्छी तरह से गूंदा चुका है, यानी कि पानी का उसका पूरा मिलाप हो चुका है उसके अंदर। यहाँ से आपका हल्का हल्का हाथ भी जो है यहाँ से साफ़ होने लगा है। तो ये सारे स्टेप्स हो गए। अब हम देखते हैं अगले स्टेप में थोड़ा सा पानी हल्का सा आपको लेना है अपने हाथ में और इस प्रकार जो है आटे पे छिड़कना है। ये आटा अप्रोक्सीमेटली जो है गूंदा जा चुका है, बट अभी थोड़ा सा इसमें प्रोसेस एक और बाकी है जो हम आपको बताने वाले हैं नेक्स्ट स्टेप में। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, पानी एक बार और ऐड करना है, यानी ये हमारा दूसरी बार हो रहा है हम पानी ऐड कर रहे हैं। अगर ओवरऑल देखें तो हम टोटल तीन बार पानी मिला है। सबसे पहला जब हम आटे को फैलाते हैं तब मिलाते हैं, उसके बाद सेकंड थोड़ा उसे और मिलाने के लिए, और थर्ड वाला जो ये चल रहा है ये वाला, तो यहाँ पे हम तीसरी बार पानी मिला रहे हैं। तो टोटल अभी तक हमने तीन बार जो है पानी मिलाया है आटे में, इसलिए आपको लिख के दिखा दे रहा हूँ स्क्रॉल करके कि तीन बार, ये तीसरी बार है मैं जब पानी मिला रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे जो है इनका हाथ पूरी तरह से साफ़ हो गया है, जी हाँ, और थाली भी पूरी लगभग साफ़ दिखाई दे रही है। इसका मतलब ये है दोस्तों कि अब आपका आटा जो है पूरी तरह से तैयार हो चुका है लगभग। अब क्या करना है, देखिए यहाँ पे दिया हुआ अब सारा आटा एक साथ मिल गया है। अब अच्छे से गूंदने के लिए अपनी मुट्ठी से उसे कचरिए, यानी कि पूरा आटा जो है अब इकट्ठा हो चुका है, यानी पूरा मिक्स हो चुका है पानी के साथ आटा। तो अब वो इकट्ठा हो चुके हैं। अब उसको क्या करना है, अपनी मुट्ठी बनाइए, यानी कि जैसे इनका देखिए हाथ कैसे मुट्ठी बनाए हैं, इसी प्रकार आपको हाथों से इसे कचरना है, यानी कि इसे प्रेस करना है, इसे प्रेशराइज करना है। देख लीजिए कैसे मैं आपको बता देता हूँ। इस प्रकार जो है आप इसको प्रेशर लगाना है इस पर, ताकि ये पूरी अच्छी तरह से जो है मिल सके। अब देख लीजिए इन्होंने किस प्रकार जो है आटे को फैला दिया और अपनी मुट्ठी को इस्तेमाल किया है। इनकी मुट्ठी पर आप ज़्यादा फोकस कीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा किस प्रकार आपको जो है अपना रखना है हाथ, क्योंकि ये सारी कलाएं आपके जो है एग्जामिनर चेक करता है RPF ancillary constable में। काफ़ी लोग जो है सिर्फ आटे सानने के स्टेप से क्यों बाहर हो रहे हैं, क्योंकि इसका रीज़न ये है कि वो किसी भी प्रकार से जो है अभी नए नए जो है सीख रहे हैं, मतलब प्रैक्टिस करके आ रहे हैं, पर वैसा नहीं, आपको एक स्टैंडर्ड तरीका होता है आटे को अच्छी तरह से मिलाने का, यानी सानने का, यानी गूंदने का। तो देखिए यहाँ पे जो स्टेप हम दिखा रहे हैं आपको ये स्टैंडर्ड है, यानी कि यही स्टैंडर्ड से ही आपको जो है हमेशा आटा गूंदना चाहिए ताकि आटा जो है अच्छी तरह से मिल सके। तो ये स्टेप हो गया आपका। अब हम जानते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप में। तो नेक्स्ट स्टेप में देख सकते हैं किस प्रकार इन्होंने अच्छी तरह से जिसको गूंद लिया आटे को और अभी भी अपनी मुट्ठियों से इस पर प्रेशराइज कर रही हैं, यानी उसको दबाते रहे, यानी और ऊपर नीचे कर रही हैं आटे को। अब यहाँ पे आटे देखिए आटे को पूरा इन्होंने इकट्ठा बना लिया है, इकट्ठा कलेक्ट करके और उसके ऊपर फिर से प्रेशराइज कर रही है, यानी कि आप पूरा एक सर्कल समझ लीजिए, इसको ऊपर नीचे दाएं बाएं जितना भी हो सके उसे प्रेशर दीजिए और उस आटे को जो है गूंदते रहिए लगातार। तो ये स्टेप हो गया। अब देखिए ऐसा करने से आपका रोटी जो है बहुत चिकनी और स्वादिष्ट बनेगी, यानी हमने जितना स्टेप्स आपको बताया है वही स्टेप्स आप फॉलो करते हैं। तो उसके बाद देखिए आपका सबसे पहली चीज़ क्या दिखाया गया है कि आपकी रोटी बहुत चिकनी और स्वादिष्ट बनेगी, जो कि हमें चाहिए, क्योंकि एग्जामिनर को जो है हमारी रोटी साफ़ और चिकनी दिखाई देनी चाहिए, साथ में वो स्वादिष्ट भी होनी चाहिए। तो ये चीज़ें आपको यहाँ से हैं। और अगर आप एक छोटा सा चम्मच देसी घी अपने हथेली पे लगा लेते हैं, अगर वहाँ पे ऑयल जैसा कुछ समथिंग है और हल्का सा अपने हथेली पे आप लगा लेते हैं तो आटा आपको जो है चिपकेगा भी नहीं। जी हाँ दोस्तों, बहुत जल्दी साफ़ भी हो जाएगा। तो यहाँ पे ज़्यादा आपको मेहनत करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अब देखिए गूंदे हुए आटे से आप जो चाहे बना सकते हैं, यानी रोटी बना सकते हैं, पूड़ी बना सकते हैं, पराठा बना सकते हैं। तो हमारा पहला स्टेप तो क्लियर हो जाएगा यहीं से, जैसा हमने स्टेप बाय स्टेप फॉलो किया है। अगर इसी स्टेप से आप भी आटा सानते हैं तो आपका जो है पहला राउंड क्लियर हो जाएगा बहुत ही आसानी से और आप जो है नेक्स्ट राउंड में पहुँच जाएंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ समझने और सीखने को मिला होगा। बट अभी भी कुछ डाउट्स और कुछ क्वेरीज अगर आपकी रह जाती है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में जाइए, अपना कमेंट वहाँ पे दीजिए, हम उसका आंसर आपको वहाँ पर दे देंगे। तो दोस्तों मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी, एक नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए गुड नाइट एंड दोस्तों मिलते हैं अपने नए वीडियो में। Thank you so much for watching this video.